डिक्टेशन स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। निगरानीकार के सुयोग्य अभिभाषक श्री ओम नारायण शर्मा, लोक अभियोजक एवं गैर निगरानीकार के सुयोग्य अभिभाषक श्री दीपक गुप्ता के तर्क वितर्क सुने गए तथा अधीनस्थ न्यायालय की पत्रावली का अवलोकन किया गया। विराम। संक्षेप में सुसंगत तथ्य इस प्रकार है कि फरियादी पूरण ने दिनांक आठ आठ दो हज़ार पाँच को एक इस्तगासा अधीनस्थ न्यायालय में इस आशय का प्रस्तुत किया कि ग्राम सामोद में पश्चिम मुखी हवेली है, जिसमें उसका तथा उसके भाई के हिस्से के मकानात व बाथरूम उत्तर मुखी बने हुए हैं। विराम। बाथरूम में नल कनेक्शन परिवादी के नाम से लगा हुआ है। विराम। हवेली के मकान दरवाजे के बाहर दक्षिणी ओर के गोखे के पास उक्त नल कनेक्शन की पाइपलाइन में पानी भरने के लिए टोंटी लगा रखी थी। विराम। दिनांक सोलह सात दो हज़ार पाँच को सायंकाल चार बजे अभियुक्तगण ने इस टोंटी से पानी भरने से परिवादी को मना किया तथा परिवादी व उसके भाई सियाराम के साथ मारपीट की तथा नल को उखाड़कर फेंकने की धमकी दी। विराम। जिसके संबंध में परिवादी की ओर से मुकदमा संख्या एक सौ चौंतीस ओब्लिक पाँच थाना सामोद में दर्ज कराया गया। विराम। उसके बाद परिवादी व उसके भाई सियाराम अस्पताल में डॉक्टरी मुआयना कराने गए तो अभियुक्तगण ने परिवादी के उक्त नल की पाइप लाइन को सड़क से लेकर बाथरूम तक की को रात्रि दस बजे तोड़ना शुरू कर दिया और जब परिवादी की पत्नी व माता ने मना किया तो उनको मारने की धमकी दी और पाइपलाइन को तोड़कर पाइप व टोंटी को ले गए विराम। जब रात्रि बारह एक बजे परिवादी व उसके भाई घर पर आए तो उसकी पत्नी व माता ने घटना के बारे में बताया विराम। जिस पर पुलिस थाना चौमू में दिनांक सत्रह सात दो हज़ार पाँच को रिपोर्ट पेश की, लेकिन जब उक्त रिपोर्ट पर कोई कार्यवाही नहीं की गई और मुकदमा दर्ज नहीं किया गया तो परिवादी की ओर से अधीनस्थ न्यायालय के समक्ष इस्तगासा पेश किया गया विराम। उक्त इस्तगासे को जांच के लिए पुलिस थाना सामोद में भेजा गया, जहां पुलिस थाना सामोद में मुकदमा संख्या एक सौ उनचास ओब्लिक पाँच पंजीबद्ध कर अनुसंधान किया गया तथा अनुसंधान से धारा चार सौ सत्ताईस नाकाबिले दस्तनदाजी का अपराध मानते हुए अंतिम प्रतिवेदन अधीनस्थ न्यायालय में प्रस्तुत किया गया विराम। अधीनस्थ न्यायालय के द्वारा परिवादी को नोटिस जारी करने पर परिवादी ने अधीनस्थ न्यायालय के समक्ष उपस्थित होकर प्रोटेस्ट पिटीशन प्रस्तुत की, परंतु परिवादी द्वारा अपनी प्रोटेस्ट पिटीशन के समर्थन में कोई मौखिक साक्ष्य प्रस्तुत नहीं की गई विराम। ऐसी स्थिति में अधीनस्थ न्यायालय द्वारा पत्रावली पर उपलब्ध साक्ष्य के आधार पर गैर निगरानीकार के विरुद्ध धारा चार सौ सत्ताईस भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत अपराध का प्रसंज्ञान लेकर उसे जरिए समन तलब करने के आदेश दिए गए तथा परिवाद में वर्णित शेष अभियुक्तगण के विरुद्ध प्रसंज्ञान आदेश पारित नहीं किया विराम। अधीनस्थ न्यायालय द्वारा पारित उक्त आदेश के खिलाफ यह निगरानी इस आधार पर प्रस्तुत की गई है कि प्रथम सूचना रिपोर्ट एवं श्रीमती श्यामलता एवं जितेंद्र सिंह के बयान अंतर्गत धारा एक सौ इकसठ दंड प्रक्रिया संहिता में मालीराम शंकरलाल के उनके घर के सामने आने एवं पानी का नल तोड़ने तथा ताला लगाने का तथ्य आया है, लेकिन अधीनस्थ न्यायालय द्वारा उक्त अभियुक्तगण के विरुद्ध अपराध का प्रसंज्ञान नहीं लिया है। अधीनस्थ न्यायालय का आदेश मनमाना एवं पत्रावली पर उपलब्ध तथ्यों के विपरीत होने से निरस्त किए जाने योग्य है। विराम। अतः निगरानी स्वीकार की जाकर अधीनस्थ न्यायालय का आदेश अपास्त किया जावे तथा गैर निगरानीकार संख्या चार के खिलाफ धारा एक सौ सैंतालीस, तीन सौ उन्यासी भारतीय दंड संहिता एवं गैर निगरानीकार संख्या दो, तीन व पाँच लगायत नौ के विरुद्ध धारा एक सौ सैंतालीस, चार सौ सत्ताईस एवं तीन सौ उन्यासी भारतीय दंड संहिता में प्रसंज्ञान लिया जावे। विराम। अधीनस्थ न्यायालय की पत्रावली के अवलोकन से फरियादी द्वारा प्रस्तुत रिपोर्ट पर पुलिस द्वारा प्रकरण पंजीबद्ध कर अनुसंधान के पश्चात धारा चार सौ सैंतालीस भारतीय दंड संहिता नाकाबिले दस्तंदाजी का अपराध मानते हुए अंतिम प्रतिवेदन प्रस्तुत किया गया। विराम समाप्त। दोस्तों, डिक्टेशन में फ्लक्चुएशन देखने को मिलेगा आपको, यानी कि स्पीड ऊपर नीचे हुई है, तो आराम से लिखिएगा और आराम से इसकी प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक है। आउटलाइंस की प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा। और इसमें दोस्तों क्या होता है कि ये जो मैटर है ना, ये डायरेक्ट मैं court की साइड से उठाता हूँ, तो वहाँ पे इसमें कुछ कुछ हिंदी की मिस्टेक्स होती है, यानी कि ये मैटर मैं टाइप नहीं करता खुद से, तो इसमें जो भी हिंदी की मिस्टेक्स होती हैं, जैसे ये है, देखो मैं जूम करता हूँ, देखिए स्क्रीन पे उखाड़ कर है, तो उखाड़ कर में डै पे नीचे आपको नुक्ता जिसे बोलते हैं वो नहीं दिखेगा, यानी कि बिंदु बोलते हैं सिंपल भाषा में, तो वो आपको नहीं दिखेगा, ठीक है। और ऐसे कई सारी इसमें मिस्टेक्स होती हैं, तो उनको सही कर लीजिएगा, क्योंकि बाकी मैं उनको बताता रहता हूँ, तो आप इनको सही कर लीजिएगा। जैसे कि आप पैराग्राफ राइटिंग करते हैं तो इसको सही कर लीजिए। जैसे कि देखिए इसमें आ, ये है सुने गए, गए हैं, तो इसमें यह हर जगह यह यूज हुआ है तो आप ए का भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे शब्दों को थोड़ा सा देख लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि इसमें हिंदी की थोड़ी सी मिस्टेक होती है, क्योंकि ये मैं खुद से टाइप नहीं करता हूँ, डायरेक्ट साइट से, वेबसाइट से उठाए हुए मैटर होते हैं। जैसे देखो शुरू है, अब शुरू रह, शुरू में रह बड़ा आता है यानी गुंडी वाला रहा आता है, तो ऐसी कुछ मिस्टेक्स हैं, तोड़ना इसमें डै पे वो वापस से नुकता नहीं है, तो ऐसी चीज़ें एक बार आप देख लीजिएगा अच्छे से, ठीक है। तो इसमें आप जब मैच करते हो ना ट्रांसलेशन करके, तो इतना टेंशन में आने की ज़रूरत नहीं है कि ये तो इसमें ऐसा है, तो आप अपने हिसाब से इनको सही कर लीजिएगा, ठीक है। Thank you.